हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी books के बारे में बताऊंगा जो मुझे mental strength देती हैं और लाइफ की किसी भी डिफिकल्ट सिचुएशन से निकलने में हेल्प करती हैं। सो, उन books के बारे में बात करने से पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि mental strength होती क्या है। क्या mentally strong होना ये होता है कि इमोशनलेस हो जाना एंड किसी भी चीज़ से इफेक्ट ना होना? नहीं, mentally strong होने का मतलब है कि लाइफ में जो सिचुएशन चल रही है उसको फुल फ्लेजेडली एक्सेप्ट करना और उस सिचुएशन में अपना बेस्ट करके उस सिचुएशन से बाहर निकलना। और ये चीज़ करना आसान नहीं होता क्योंकि इतनी सारी सिचुएशंस होती है जिसमें हमारे साथ लोगों ने गलत बिहेव किया है या हमें कोई रिजल्ट्स नहीं मिले, जिसकी वजह से हम गिव अप करने का सोचते हैं बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से हम सोचते हैं कि हमें कभी लाइफ में रिजल्ट मिलेगा ही नहीं, हम कभी लाइफ में प्रोग्रेस कर ही नहीं पाएंगे। और वहां पर अपने आप को mentally strong बनाना बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मुश्किल काम है। और यहीं पर इन पांच books ने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करी। इन्होंने मेरे को वो मेंटल फ्रेमवर्क दिया कि जब भी मैं लाइफ की ऐसी सिचुएशन में आया जहां पर किसी ने मेरे साथ खराब बिहेव किया है या फिर मेरा काम अच्छे से नहीं जा रहा या मैं अपने ऊपर से सेल्फ बिलीफ लूज कर रहा हूँ, इन books ने वापस मुझे अपने पैरों पे खड़ा करने में हेल्प करी। क्योंकि ये स्टोरीज अपने में इतनी पावरफुल है कि जैसे ही मैंने इन स्टोरीज को, इन books को अपने दिमाग में रिमाइंड कराया, हमेशा मुझे इनसे हिम्मत मिली। I hope आप भी इन books को ट्राई करोगे and they will help you as much. So first book है a man search for meaning by Viktor Frankl. ये book मेरी one of the all time favourite books है because ये book आपको दिखाती है कि कैसे जब लाइफ में आप सब कुछ लूज कर देते हो। ये स्टोरी है एक आदमी की जो कि नाजी के लेबर कैंप में होता है और वहां पर रहते रहते उसे ये भी नहीं पता होता कब वो इस लेबर कैंप से निकलेगा। उनके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं होता, पहनने के लिए भी कुछ ज्यादा नहीं होता, ठंड में नंगे पैर चलते हैं, पूरा दिन लेबर का काम करते हैं। और कैसे वो अपने आप को पुश करता है हर दिन काम करने के लिए, हर दिन एक दिन निकालने के लिए, और कभी भी अपने आप को होप नहीं देता कि एक दिन मैं इस जेल से निकल जाऊंगा, क्योंकि जैसे ही वो अपने आप को होप देगा और वो होप पूरी नहीं होगी तो उसकी वजह से वो और ज्यादा सैड करेगा। और वो बताता है कि कैसे प्रिजन कैंप में जल्दी वही लोग मर रहे थे जो अपने आप को होप दे रहे थे कि मैं नेक्स्ट क्रिसमस तक निकल जाऊंगा, नेक्स्ट ईस्टर तक निकल जाऊंगा, और क्रिसमस ईस्टर आता वो निकलते ही नहीं। उसने उस लाइफ को एज इट इज एक्सेप्ट कर लिया कि अब ये यही लाइफ होगी शायद मेरी, और इसी तरह से जीने में अपने आप को ढाल लिया, जिसकी वजह से वो mentally strong हो गया। और mentally strong होने की वजह से वर्स्ट सिचुएशन में भी अपना बेस्ट दे पाया, वहां पर अपने फ्रेंड्स बना पाया, लोगों की हेल्प कर पाया। और जब वो प्रिजन कैंप से निकलता है तो उसे पता चलता है उसकी पूरी family they are completely dead, कोई भी उसका लव्ड वंस नहीं बचा। और कैसे फिर से वो उस सिचुएशन को मेंटली फाइट करने की जगह मेंटली एक्सेप्ट करता है और वहां से अपनी लाइफ बिल्डअप करना शुरू करता है उन लोगों की हेल्प करके जो उसके जैसी सिचुएशन में थे, उनको थेरेपी देके, खुद पढ़ाई करके। तो ये book मुझे बार बार ग्राउंड करती है कि अगर लाइफ में सब कुछ खो जाए एक दिन, सब कुछ, तब भी अगर आप लाइफ को एज इट इज एक्सेप्ट कर लोगे तब भी आप अपनी लाइफ से बेस्ट दे पाओगे, because your duty is a way to show life that you love life. अगर आप अपनी ड्यूटी करते जा रहे हो तो आप लाइफ को कह रहे हो कि आप भी लाइफ से प्यार करते हो, और जब तक आपका उस ड्यूटी पे फोकस रहेगा आप हमेशा अपनी लाइफ से बेस्ट निकालने की कोशिश करोगे किसी भी डिफिकल्ट सिचुएशन से। तो जब भी मेरी लाइफ में कोई डिफिकल्ट सिचुएशन आती है, a man search for meaning की स्टोरी हमेशा मेरे दिमाग में होती है, मुझे वापस स्टैंड करने के लिए, मुझे वापस रिमाइंड कराने के लिए कि I can accept this situation and make the best out of it. Book number two है जिसके ऊपर मैंने अभी रिसेंटली पॉडकास्ट बनाया था, भगवत गीता। भगवत गीता का कर्म योग स्पेशली बहुत ज़्यादा पावरफुली इंपैक्ट किया है उस योग ने मेरे दिमाग पे। सो बेसिकली कर्म योग में श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच में जो कॉन्वर्जेशन होती है, उसके थ्रू ये बताया जाता है हमें कि कैसे सिर्फ़ काम पे ध्यान रखो, रिजल्ट्स के लिए काम मत करो, काम इसलिए करो क्योंकि काम करना आपकी ड्यूटी है। और यही चीज़ मैं बार बार अपने आप को रिमाइंड कराता हूँ जब भी मैं कोई वीडियो बना रहा होता हूँ या ऑफ़िस का काम कर रहा होता हूँ और मेरे दिमाग में रिजल्ट्स आते हैं कि बाई चांस ये रिपोर्ट मैंने लिख दी और ये अच्छी नहीं लगी सामने वाले को या ये वीडियो मैंने बना दी, लोगों को अच्छी नहीं लगी तो क्या होगा। उसी टाइम मैं अपने आप को रियलाइज़ कराता हूँ कि काम करना मेरी ड्यूटी है, रिज़ल्ट के बारे में वरी करना is a waste of time, waste of energy. मेरे पास लिमिटेड एनर्जी है हर दिन, तो या तो मैं उन रिजल्ट्स पे फोकस करके अपने आप को ड्रेन कर सकता हूँ या फिर मैं सिर्फ़ काम पे ध्यान करके जो सबसे ज़रूरी काम है उस चीज़ को करके उस एनर्जी को सही डायरेक्शन में ले जा सकता हूँ। तो कर्म योग बार बार मेरा फोकस काम पर लेकर आता है और रिजल्ट्स जो बार बार डिस्ट्रैक्ट करते हैं लोगों को, जैसे कि यूट्यूब के thumbnails, 18 year old starting thousand crore business, 24 year old starting 100 crore business, इस तरह के टॉक्सिक थंबनेल्स जो यूट्यूब पे अल्ट्रा success की टॉक्सिसिटी चली है, लोगों को डिस्ट्रैक्ट करती है काम में अच्छा ना बनने से। क्योंकि जो बंदा डॉक्टर के लिए पढ़ रहा होता है, इंजीनियरिंग के लिए पढ़ रहा होता है, वो डाइवर्ट हो जाता है कि क्या मैं भी स्टॉक मार्केट शुरू कर दूँ, मैं भी ड्रॉप शिपिंग शुरू कर दूँ ताकि मैं भी हंड्रेड करोड़ बिज़नेस बना पाऊँ, थाउज़ेंड करोड़ बिज़नेस बना पाऊँ। सीधा डाइवर्ट होकर उनका फोकस काम से हटके रिजल्ट्स पे चला जाता है और जैसे ही रिजल्ट्स पे फोकस चला जाता है, आप कभी भी एक डीप मीनिंगफुल स्किल बना ही नहीं पाते, आप किसी चीज में अच्छा ही नहीं हो पाते क्योंकि आप रिज़ल्ट चेज करते रहते हो। आज किसी ने बोल दिया प्रॉपर्टी में पैसा है, प्रॉपर्टी में चले गए, आज किसी ने बोल दिया बिटकॉइन में पैसा है, बिटकॉइन में चले गए, आप इधर से उधर भागते रहते हो विदाउट डेवलपिंग एनी स्किल्स, क्योंकि आपका फोकस काम पर नहीं रिजल्ट्स पर है। और यहीं पर भगवत गीता बार बार मुझे हेल्प करती है जब भी मेरा फोकस रिजल्ट्स पर चला जाता है, जब भी आसपास के लोग पैसे के बारे में बात करते हैं, success के बारे में बात करते हैं, इट्स वेरी नॉर्मल, आपका दिमाग बार बार डाइवर्ट होगा, मेरा भी होता है। भगवत गीता बार बार मेरा फोकस, स्पेशली कर्मयोग भगवत गीता का बार बार मेरा फोकस काम पर लेकर आता है कि काम करना मेरी ड्यूटी है, रिजल्ट्स पे फोकस करना is a waste of my mental energy and waste of my time and waste of my life. Book number three है the narratives of the life of Frederick Douglass. ये भी एक बहुत हार्ट वार्मिंग और बहुत mentally strong करने वाली स्टोरी है। बेसिकली ये स्टोरी है स्लेवरी के टाइम की, जब अमेरिका में काले लोगों के साथ, ब्लैक स्किन के साथ बहुत ज्यादा अनफेयर ट्रीटमेंट करी जाती थी, उनको स्लेव्स की तरह रखा जाता था, उनसे दिन रात काम कराया जाता था, उनको बेचा जाता था, खरीदा जाता था एक दूसरे से। तो इमेजिन करो आप अपने मम्मी पापा सबके साथ किसी के लिए काम कर रहे हो किसी के खेत पे, और अचानक से आपको उठाकर कहीं और बेच दिया जाता है, किसी और फार्मर के यहाँ, आपको आपकी फैमिली से पूरा निकाल दिया जाता है, सडनली आपके दोस्तों से छीन लिया जाता है और आपको कंट्री के किसी और कोने में जाके दोबारा से दिन रात काम करना है किसी और के लिए। और अगर आप हल्का सा कुछ बोलते भी हो तो आपको स्लैशिंग्स पड़ती है आपके कमर पे, जब तक आप खूनम खून नहीं हो जाते, आपके सामने आपके दोस्तों को मारा जाता है, जान से मार दिया जाता है उनको। उस टाइम पे आप अपने आप को कैसे स्टेबल रख सकते हो, इस इंसान ने अपने आप को उस टाइम पे कैसे स्टेबल रखा, इसकी पूरी स्टोरी बताई गई है, कैसे स्लेवरी में था और स्लेवरी से इंडिपेंडेंस तक कैसे आया और उसमें reading ने कितना बड़ा सपोर्ट किया इनको। सो बेसिकली जब फ्रेडरिक डगलस स्लेवरी में थे तो उनको एक वाइट फैमिली ने खरीदा और वहां पर जो लेडी थी घर की, उन्होंने reading करनी सिखा दी फ्रेडरिक डगलस को और उसकी वजह से reading करने की वजह से उनका दिमाग इतना ज़्यादा खुल गया कि उन्हें रियलाइज़ हो गया कि जो ये हमारे साथ हो रहा है, ये बहुत गलत हो रहा है और हम लोगों को भी फ्री होना चाहिए, जैसे गोरे लोग फ्री है, वैसे हमें भी फ्री होना चाहिए। एंड जिसकी वजह से उन्होंने अपनी लाइफ में बोल्ड स्टेप्स लेने शुरू किए, अपने स्लेव होल्डर्स के अगेंस्ट खड़ा होना शुरू किया और फिर वहाँ से एस्केप करके और ब्लैक लोगों को reading और राइटिंग के थ्रू इंस्पायर करने की कोशिश करी। ये बुक भी बहुत ज़्यादा हार्ट टचिंग है, बहुत ज़्यादा पावरफुल स्टोरी है। सो बेसिकली फ्रीडम जिसको हम बहुत लाइटली लेते हैं आज के टाइम पे, हम इसके बारे में ज़्यादा सोचते नहीं, हमें लगता है कि ये तो बहुत नॉर्मल चीज़ है, लोगों ने इसके लिए कितना ज़्यादा स्ट्रगल किया है, चाहे वो हमारे इंडियन फ्रीडम फाइटर्स हो, चाहे ये स्लेव्स हो, और हम अपनी लाइफ की वैल्यू ना करके अपने आप को प्लेजर्स में गिवन कर देते हैं, डूम स्क्रोलिंग में, अल्कोहल में, जंक फ़ूड में गिवन कर देते हैं, सोचे कि हम तो लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, और हम लाइफ का रियल मीनिंग भूल जाते हैं। लाइफ का रियल मीनिंग अपने माइंड को एक्सपैंड करना, अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करना, इन सब चीज़ों से फोकस हटा के हम प्लेजर मैक्सिमाइजिंग की रेस में लग जाते हैं, और वो प्लेजर मैक्सिमाइजिंग की रेस पूरे प्लानिट को किल कर रही है, वो सिटीज को पल्यूट कर रही है, आपकी बॉडी को पल्यूट कर रही है, एनिमल्स के घरों को छीन रही है, क्योंकि आपको और ज्यादा कपड़े चाहिए लोगों को दिखाने के लिए, और ज्यादा जूते चाहिए लोगों को दिखाने के लिए, जिसकी वजह से पूरा प्लानिट किल हो रहा है। सिर्फ क्यों? क्योंकि सब प्लेजर मैक्सिमाइजिंग की रेस में घुस गए हैं, सब अपने फ्रीडम की वैल्यू भूल गए हैं, सब ये भूल गए हैं कि इस फ्रीडम के लिए पहले के लोगों ने कितना स्ट्रगल किया है। तो ये बुक मेरे को बार बार रिमाइंड कराती है कि अपनी फ्रीडम को हल्के में नहीं लेना, जितना हो सके लोगों को सर्व करना है, लोगों को इंस्पायर करना है, ग्रीडीनेस से हटके काम पे फोकस करने के लिए, जैसे कि फ्रेडरिक डगलस ने किया ब्लैक्स को इंस्पायर कि कैसे वो स्लेवरी के अगेंस्ट खड़े होकर अपनी इंडिपेंडेंस के लिए लड़ सकते हैं। ये चीज मुझे बार बार रिमाइंड कराती है कि मुझे भी लोगों को रिमाइंड कराना है कि वो आज के मॉडर्न स्लेव्स बन गए हैं, सोशल मीडिया के स्लेव्स, मटीरियल रेस के स्लेव्स, और कैसे वो इस चीज से फ्रीडम ला सकते हैं अपनी लाइफ में सिर्फ तीन चार इंपॉर्टेंट चीजों पे फोकस करके। वो है अच्छा काम रोज करना, एक्सरसाइज करना, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना, नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना, दैट्स इट. और ये चारों चीजें आपको फ्री में मिलती है। यही चीज मेरे को बार बार लोगों को सिखानी है, उनके दिमाग में अच्छे से भरनी है, ताकि उनके दिमाग में ग्रीडीनेस कम हो, जिसकी वजह से हम अपने प्लानिट को बचा सके, जिसकी वजह से लोगों का ध्यान और चीजें खरीदने पे ना जाए, बल्कि जो चीजें उनके पास है उसका मैक्सिमम यूज कैसे करना है उसके लिए जाए। तो इस बुक, ये बुक मेरे को इंस्पायर करती है बार बार हेल्प करना लोगों को उनकी फ्रीडम की वैल्यू रियलाइज कराने के लिए और उनको पुश करने के लिए भी कि वो काम पे फोकस करें, ना कि चीजें खरीदने पे। Very very good book, makes you realise the importance of human freedom. Book number four है सिद्धार्था बाय हरमन हेसे। ये बुक मैं हर साल री रीड करता हूँ, स्पेशली इस बुक्स के जो लास्ट पार्ट होते हैं जब सिद्धार्था अपनी पूरी जर्नी से निकल के एनलाइटनमेंट पे जा चुके होते हैं और वो अपने फ्रेंड के साथ कॉन्वर्जेशन कर रहे होते हैं कि उनके लिए एनलाइटनमेंट क्या है और उन्होंने क्या सीखा लाइफ से। बहुत पावरफुल बुक है ये बुक, आपको सारे इंसानों के लिए कंपैशनेट होना सिखाएगी। ये बुक सिखाएगी कि हर इंसान एक जर्नी पे, एनलाइटनमेंट वाली जर्नी पे। कुछ इंसान reading के थ्रू उस जर्नी को एक्सेलरेट कर लेते हैं, कुछ इंसानों को बहुत सारे बर्थ्स लग जाते हैं उस जर्नी को एक्सेलरेट करने में। और ये बुक आपको सिखाएगी कि कैसे किसी भी चीज को सीरियसली नहीं लेना, because everything is so temporary. हर चीज एक इल्यूजन है, वो एक टेम्पररी स्क्रीनशॉट है।
अगर आप इस वक्त फेल हो रहे हो तो वो एक आपकी लाइफ का टेम्पररी स्क्रीनशॉट है, वो आपकी लाइफ की फुल पिक्चर नहीं है। आपकी लाइफ की फुल पिक्चर जब बनेगी जब आप कंसिस्टेंट स्टेप्स लेते रहोगे over the long period of time, और जब आप पीछे मुड़ के देखोगे तो आपको दिखेगा आप कितना प्रोग्रेस कर चुके हो। अगर इस वक्त किसी डिफिकल्ट सिचुएशन से जा रहे हो, वो सिचुएशन एक टेम्पररी सिचुएशन है, वो सिर्फ लाइफ का स्क्रीनशॉट है। सिमिलरली अगर आप बहुत सक्सेसफुल हो गए हो और बहुत ज्यादा पैसा आ गया है, वो भी आपकी लाइफ का एक टेम्पररी स्क्रीनशॉट है, वो आपकी रियलिटी नहीं है। Over the long period of term जब आप पीछे मुड़ के लाइफ में देखोगे तो असली रिचनेस होगी कि आपने अपने बच्चों के साथ, नेचर के साथ, फैमिली के साथ कितना टाइम स्पेंड किया, अपने आप को कितना मेंटली और फिजिकली हेल्दी रखा, वो आपकी रियल success होगी। तो इसलिए ये book आपको ये सिखाती है कि कैसे किसी भी चीज को ज्यादा सीरियसली नहीं लेना, ज्यादा सीरियसली ले लेते हो आप उस चीज से अटैच हो जाते हो। जैसे ही किसी भी चीज से अटैच होते हो, चाहे वो फेलियर हो चाहे वो success हो, अगर success से अटैच हो गए तो डर लगेगा कि कल को फेल ना हो जाओ, अगर फेलियर से अटैच हो गए तो गिव अप करना शुरू कर दोगे, होप्स कंप्लीटली जाने शुरू हो जाएंगे, अपने ऊपर लेबल्स लगाने शुरू कर दोगे नेगेटिव कि मैं तो फेलियर हूँ, मेरे से कुछ नहीं होगा, मेरी लाइफ ऐसे ही रहेगी। तो ये book आपको ये सिखाती है कि डिटैच कैसे करना है अपने आप को success और फेलियर से, और कैसे ये सोचना है कि लाइफ एक जर्नी है और जो भी हम अभी देख रहे हैं वो उस जर्नी का सिर्फ एक टेम्पररी स्क्रीनशॉट है, और वो जर्नी जब तक चलती रहेगी जब तक हम एक एनलाइटेंड बीइंग नहीं बन जाते, और उस एनलाइटेंड बीइंग को बनने के लिए हमें अच्छा काम करना है और बहुत सारी पढ़ाई करनी है, बहुत सारी reading करनी है, ताकि हम जान सके अपनी बॉडी और माइंड की मैक्सिमम कैपेसिटी और उसको हम लिव कर सके। Book नंबर फाइव है ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर। ये बराक ओबामा की इनिशियल स्टेजेस की स्टोरी है। ये स्टोरी भी मुझे बहुत ज़्यादा हिट करती है जब भी मैं लो फील करता हूँ लाइफ में। सो बेसिकली ये स्टोरी है बराक ओबामा की, जब वो एक नॉर्मल कॉर्पोरेट लैडर पे चढ़ते हैं, उन्हें जॉब मिल जाती है, फिर वो जॉब छोड़कर कैसे पार्कों में रह रहे होते हैं क्योंकि वो चाहते हैं सोसाइटी के लिए कुछ करना। वो सब कुछ छोड़ के सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहते हैं। वहाँ पर वो सोसाइटी के लिए प्लानिंग भी करते हैं, सोसाइटी के लिए काम करना शुरू करते हैं ऑर्गेनाइजर का, और जो वो काम करते हैं ऑर्गेनाइजर का उसमें कितने बड़े बड़े फेलियर्स फेस करते हैं। उसके बाद भी वो गिव अप नहीं करते, ये नहीं सोचते कि मैं वापस अपनी जॉब में चला जाऊँ। उसके बाद वो आगे और पढ़ाई करते हैं लॉ की, और लॉ की पढ़ाई करके आगे और अच्छे से लड़ पाते हैं ब्लैक्स के राइट्स के लिए अमेरिका में। जैसे कि मैंने आपको बताया ब्लैक्स के साथ बहुत बुरा हो रखा है पास्ट में, अभी भी उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव होता है अमेरिका में। तो उनके लिए कैसे वो फाइट करते हैं और कैसे अमेरिका के फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बन जाते हैं, लोग उनको इतना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो उनकी ये स्टोरी मेरे को हमेशा इंस्पायर करती है अपनी कम्युनिटी में देखने के लिए और अपनी कम्युनिटी के पेन को रियलाइज करने के लिए। जैसे ब्लैक्स ने सफ़र किया है वैसे हमारी साउथ एशियन कम्युनिटी भी बहुत ज़्यादा सफ़र करती है, क्योंकि अब हमारे पास इतनी डेवलपमेंट नहीं है हमारी कंट्रीज में, पर हमारे पास फोन्स आ गए हैं जिसमें हम स्क्रॉल कर करके वेस्ट की डेवलपमेंट देख सकते हैं, वेस्ट के लोगों की डेली लाइफ देख सकते हैं, और फिर अपने आप को मेंटली कंपेयर करके success के पीछे भागना शुरू कर देंगे। हमें भी ऐसा घर चाहिए, हमें भी कनाडा जाना है, यूके जाना है, यूएस जाना है। फिर वहां पर आकर जब हम एनआरआईज बन जाते हैं तो एक आइसोलेटेड लाइफ बन जाती है पूरी, ना हम दोस्त बनाते सही से यहाँ पर, ना गोरों के साथ घुलते मिलते हम सही से, उसके बाद घर के भी सारे कनेक्शंस टूट जाते हैं। तो इस वजह से साउथ एशियन कम्युनिटी कितना ज़्यादा सफ़र कर रही है, और ये चीज़ मेरे को पावर देती है, मेरे को हिम्मत देती है कि जितनी भी मैं हेल्प कर सकूँ साउथ एशियन कम्युनिटीज़ की, अपने वीडियोस के थ्रू, अपने राइटिंग्स के थ्रू वो करूँ, ताकि ये सफरिंग मैं उनके लिए कम कर पाऊँ, उनके अंदर हिम्मत ला पाऊँ कि वो अपने कंट्री के अंदर रहकर भी कुछ कर सकते हैं। अगर वो बाहर जा रहे हैं तो बाहर एथिकली रहकर और लोगों के साथ घुलकर मिलकर भी वहां पर भी घर बना सकते हैं। दोनों ऑप्शंस अच्छे ऑप्शंस है, अगर उन दोनों ऑप्शंस को कंप्लीटली एक्सेप्ट करें और चीज़ों के पीछे ना भागे, स्किल्स के पीछे भागे और फैमिली कनेक्शंस, फ्रेंडली कनेक्शंस बनाने के पीछे भागे, ना कि चीज़ों के पीछे। तो इस चीज़ से मैं जितना भी साउथ एशियन कम्युनिटी को हेल्प कर सकता हूँ ताकि उनके अंदर से ग्रीड निकल जाए कि वेस्ट में इसके पास ये जूते हैं, ये गाड़ी है, ये सब मुझे भी चाहिए। ये सारी ग्रीड कम करने में मैं जितना हेल्प कर सकता हूँ, जैसे बराक ओबामा ने ब्लैक कम्युनिटी की हेल्प करी, सेम यही चीज़ मेरे को हिम्मत देती है साउथ एशियन कम्युनिटी की हेल्प करने के लिए। तो ये फाइव books मेरे माइंड में एक मेंटल फ्रेमवर्क बनाती है। Book number one man search for meaning मुझे ये सिखाती है कि कैसे अगर सब कुछ खो भी गया, चीज़ों को एक्सेप्ट करके मैं हमेशा खड़ा हो सकता हूँ वापस। Book number two Bhagavad Gita बार बार काम पे फोकस करना सिखाती है, ना कि रिजल्ट्स पे। Book number three lives of Frederick Douglass, वो मुझे सिखाती है कि फ्रीडम कितनी प्रेशियस चीज है, ये लाइफ कितनी प्रेशियस चीज है, इस फ्रीडम को ग्रांटेड नहीं लेना और प्लेजर्स में गिवन नहीं करना, स्क्रोलिंग, अल्कोहल जैसे प्लेजर्स में गिवन नहीं करना। Book नंबर फोर मुझे बार बार ये याद दिलाती है कि लाइफ में कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब कुछ टेम्पररी है। अगर फेलियर सामने आया वो भी एक टेम्पररी स्क्रीनशॉट है, success सामने आया वो भी टेम्पररी स्क्रीनशॉट है। किसी से भी अटैच नहीं होना। तुम लाइफ को अकम्प्लिश तभी करोगे जब तुम एक एनलाइटन बीइंग बन जाओगे, और एनलाइटन बीइंग बनने का एक ही तरीका है, वो है knowledge and good work. And book number five Barack Obama की biography dreams from my father bar bar remind कराती है कि वो कॉर्पोरेट लैडर पे चढ़ के एक नॉर्मल लाइफ भी जी सकते हो, पर उसके अलावा दूसरा ऑप्शन है अपनी कम्युनिटी की हेल्प करना, जो कि हाँ रिस्की ऑप्शन है, पर उस ऑप्शन से आप कितने सारे लोगों की लाइफ इंप्रूव कर सकते हो। तो वो चीज़ बार बार मुझे रिमाइंड कराती है अपनी साउथ एशियन कम्युनिटी की हेल्प करने के लिए। तो ये पांचों book कंबाइंड मेरे को एक बहुत स्ट्रॉन्ग मेंटल फ्रेमवर्क देती है, जिसमें मैं जब भी गिरता हूँ लाइफ में, चाहे मेरी यूट्यूब वीडियो फेल हो जाए, चाहे मेरा ऑफिस में कुछ आ जाए, कोई मेरे साथ गलत बिहेव कर दे, ये पांचों book में से कोई ना कोई book मुझे हमेशा हेल्प करती है to stand back up again and to live my life with my highest potential. So I would recommend कि आप भी ऐसे रेगुलर reading करके फोर टू फाइव books बनाओ जो आपकी गो टू books बन जाए for mental strength and they give you the mental framework to stand back up. So I hope you will try reading these books and these books will help you in some way or the other to develop that mental framework जिसकी मैंने बात करी है, and they help you to stand back up in your life as well. They are some very powerful books. So I hope you enjoyed the video. I will see you in my next video. Till then, happy reading.